Hello ji, hello, welcome to practice वाली आपकी क्लास। आज की क्लास जो है रोज़ प्रयोग होने वाले वाक्य और उनकी प्रैक्टिस बेस्ड आज की क्लास होने वाली है। एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट वर्ड के ऊपर काम करेंगे आज हम लोग, जो हमारे ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है जब हमें बात किसी और के बारे में करनी होती है। चलिए समझते हैं क्या है वो शब्द और कैसे ये इस्तेमाल होता है। सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि कैसे इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको अगर किसी से पूछना है क्या आप ठीक हैं, क्या आप ठीक हैं, हम इस्तेमाल करते हैं are you okay, are you okay. तुम जा सकते हो, you may गो। तुम जा सकते हो, you may गो। आप कैसे हैं, how are you. आप कैसे हैं, how are you. तो इन सब में आपको एक शब्द कॉमन दिखा होगा, वो है यू. अंग्रेजी के वाक्य में तो शब्द ये वाला दिख गया कॉमन, लेकिन तीनों हिंदी वाक्य में हमें इनका मतलब अलग-अलग दिखा। तो हमें ये पता होना चाहिए अंग्रेजी बोलने के लिए कि यू जो एक बहुत ही प्यारा सा शब्द है, छोटा सा शब्द है, लेकिन बहुत पावरफुल है। इसके कितने मतलब होते हैं, कितनी वैरायटीज में ये इस्तेमाल होता है और कैसे कैसे आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, किन किन जगहों पे कर सकते हैं। यू का मतलब जो है हमारा होता है हिंदी में आप, तुम, तू, तुम्हें, तुमसे, तुम्हारे, आपको, आपका, तुम सब, आप सब, आपसे। ये सब, जी हाँ, आप सही देख रहे हैं, ये छोटा सा प्यारा सा शब्द, तीन अक्षरों का शब्द इतनी वैरायटीज में इस्तेमाल होता है। बताइए अगर आपको ये ना पता हो तो क्या आप ऐसे हिंदी वाक्यों का ट्रांसलेशन कर पाएंगे? जवाब है नहीं। इसीलिए चलिए क्लास को शुरू करते हैं, आगे समझते हैं कैसे कैसे इस्तेमाल होता है। मैंने बता तो दिया इतने में इस्तेमाल होता है, पर क्या वाकई होता है? बिल्कुल होता है, आगे आपको पता चल जाएगा। Hey everyone, welcome to my English coaching. स्वागत है आपका आज की क्लास में। तो अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब करते वक्त बेल नोटिफिकेशन को ऑन भी कर दीजिएगा ताकि आगे ऐसी ही बेहतरीन क्लासेस जब मैं लाऊं तो आपको ज़रूर पता लग जाए। क्लास को चलिए आगे बढ़ाएं। मुझे आप पर विश्वास है, आई ट्रस्ट यू. विश्वास की अंग्रेजी होती है ट्रस्ट। मुझे आप पर विश्वास है, आई ट्रस्ट यू. तुम कौन हो? देखिए बदल गया हिंदी में। तुम कौन हो? Who are you. तुम कौन हो? Who are you. मुझे आपकी याद आती है, आई मिस यू. मुझे आपकी याद आती है, आई मिस यू. तुम्हें जरूर जाना चाहिए, तुम्हें जरूर जाना चाहिए, यू मस्ट गो।
You must go. तुम देरी से आए हो। You are late. तुम देरी से आए हो। You are late. तुम्हारे लिए अच्छा है। Good for you. तुम्हारे लिए अच्छा है। Good for you. क्या तुम आ सकते हो? Can you come? क्या तुम आ सकते हो? Can you come? क्या आपको यकीन है? Are you sure? क्या आपको यकीन है? Are you sure? मुझे तुम पर विश्वास है। I believe you या I trust you, दोनों में से कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई समस्या वाली बात नहीं है। दोनों हिंदी में दोनों का मतलब भी वही होता है, मतलब विश्वास या भरोसा कह लीजिए, अंग्रेजी में ट्रस्ट, बिलीव, कुछ भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। नहीं, आपका धन्यवाद। नो थैंक यू। नहीं, आपका धन्यवाद। नो थैंक यू। मैं आपको जानता हूँ। I know you. मैं आपको जानता हूँ। I know you. जानना यानी कि नो, जानना यानी कि नो। मैं आपको जानता हूँ। I know you. तुम्हें जाना चाहिए। You should go. तुम्हें जाना चाहिए। You should go. आपने क्या खरीदा? What did you buy? आपने क्या खरीदा? What did you buy? वो तुमसे नाराज है। यहाँ पर तुमसे के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है। He is angry with you. अंग्रेजी सेम है, देख रहे हैं। वो तुमसे नाराज है। He is angry with you. मैं आपसे सहमत हूँ। I agree with you. मैं आपसे सहमत हूँ। I agree with you. आप सब जा सकते हैं। You all can go. आप सब जा सकते हैं। You all can go. क्या मैं आपको कॉल कर सकता हूँ? Can I call you? क्या मैं आपको कॉल कर सकता हूँ? Can I call you? मैं सोचता हूँ तुम सही हो। I think you are right. मैं सोचता हूँ तुम सही हो। I think you are right. जो भी तुम्हें पसंद है करो, या तुम्हें जो पसंद वो करो, तुम जो चाहे वो करो। Do whatever you like. Do whatever you like. तुम यहाँ क्यों हो? Why are you here? तुम यहाँ क्यों हो? Why are you here? आप क्या कर रहे हो? What are you doing?
आप क्या कर रहे हो? What are you doing? आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। You can trust him. आप उस पर भरोसा कर सकते हैं। You can trust him. क्या आप इसे पकड़ सकते हैं? Can you hold this? क्या आप इसे पकड़ सकते हैं? Can you hold this? क्या आपको संगीत पसंद है? Do you like music? क्या आपको संगीत पसंद है? Do you like music? आपको सोना चाहिए। You should sleep. आपको सोना चाहिए। You should sleep. आपको किस चीज की जरूरत है? What do you need? आपको किस चीज की जरूरत है? What do you need? तुम्हारे पास क्या है? What do you have? तुम्हारे के तौर पर इस्तेमाल हो रहा है यहां पर। तुम्हारे पास क्या है? What do you have? आपसे मिलकर अच्छा लगा। Nice to meet you. आपसे मिलकर अच्छा लगा। Nice to meet you. जी हाँ, मुझे भी आपसे मिलकर अच्छा लगा। आपको ये क्लास कैसी लगी ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं। क्लास बढ़िया लगी है ना, तो क्लास को क्या करना है भाई? क्लास को लाइक करना है, क्लास को शेयर करना है, मुझे कमेंट करके बताना है कि मैम क्लास कैसी लगी, क्लास बढ़िया लगी। ऐसी क्लासेस मतलब फोकस्ड, टॉपिक बेस्ड और एक एक चीज़ जिसके ऊपर हमें कई बार कंफ्यूजन होता है, ट्रांसलेशन में दिक्कत होती है, इसके ऊपर बेस्ड क्लासेस जो हैं आप लाती रहें, ये आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बता दूं आप देख रहे हैं माई इंग्लिश कोचिंग, ज़रूर से सब्सक्राइब कर लें। रोज़ की क्लासेस यहाँ पर मिलेंगी आपको बेहतरीन से बेहतरीन अंग्रेजी बोलने में जो आपको मदद करेंगी। चलिए मैं आपसे मिलूंगी आपकी अगली क्लास में। Till then thank you so much for watching.